Hello guys, very good evening. मैं हिना आप सभी का स्वागत करती हूँ agriculture adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस अगेन आज मैं फिर से आपके सामने हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंफॉर्मेटिव सेशन के साथ में। तो गाइस चलिए बात करते हैं पोल्ट्री इंडस्ट्री ऑफ इंडिया के बारे में। गाइस पोल्ट्री इंडस्ट्री जो है इंडिया में वो एक्चुअली किस पे बेस्ड है? तो ये एक्चुअली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है एग्रीकल्चर का, जिसको हम बोलते हैं एनिमल हस्बेंड्री। ओके, तो एनिमल हस्बेंड्री का जो एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है आपका पोल्ट्री, उसी पे बेस्ड है आपकी पोल्ट्री इंडस्ट्री, जहां पर हम रेयरिंग करते हैं हेंस की। ओके, मींस आपके मुर्गी पालन, जिसको हम बिल्कुल, जिसको हम अपना प्योर हिंदी लैंग्वेज में मुर्गी पालन बोलते हैं। ओके, तो गाइज जनरली जो आपका ये पोल्ट्री प्रोडक्शन है, ठीक है, ये किस किस पर्पस के लिए होता है, कौन सा स्टेट इसमें लीडिंग है इंडिया में, कौन इसमें सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन कर रहा है, चलिए आइए करते हैं इसके बारे में बात। ओके गाइज, इससे पहले आप सारे के सारे स्टूडेंट या agriculture adda247 को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। ओके, तो गाइज सबसे पहले बात करते हैं आपके पोल्ट्री फार्मिंग की, ठीक है, कि पोल्ट्री फार्मिंग होता क्या है। ठीक है, इंडस्ट्री लेवल पे तो हम इसकी बात करेंगे ही, लेकिन पहले हम एक बार पोल्ट्री फार्मिंग की बात कर लेते हैं। तो गाइज देखो, poultry farming is basically in the form of, it is a form of animal husbandry which raise which rears uh, domesticated uh, birds such as chicken, ducks, turkey and goose to produce meat or eggs for food. तो बेसिकली यहाँ पर एक्चुअली होता क्या है गाइस, आपका पोल्ट्री फार्मिंग में हम आपके कुछ ऐसे बर्ड्स की रेयरिंग करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आपके चिकन्स हो गए, डक्स हो गए, टर्की हो गया, गीस हो गया, ताकि हम उनसे क्या कर सके, मीट और एग्स का प्रोडक्शन कर सके, राइट। एज अ फूड हम उससे क्या कर सकें, मीट और फूड, मीट और आपका एग प्रोडक्शन कर सकें। इसके लिए हम क्या करते हैं, पोल्ट्री फार्मिंग करते हैं, जो कि आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है एनिमल हस्बेंड्री के, एनिमल हस्बेंड्री में, राइट, और जिसको हम क्या करते हैं, अपने बेनिफिट के लिए यूज़ करते हैं। इसके बाद बा, गाइस बात करते हैं पोल्ट्री की। तो पोल्ट्री में क्या आते हैं आपके, मोस्टली चिकन्स आते हैं। वैसे भी मोस्ट ऑफ द पीपल को चिकन्स बहुत ज़्यादा फेमस हैं भाई, एग्स भी हमें बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं और बहुत ज़्यादा प्रोटीनेश भी होते हैं, तो इसलिए जनरली डॉक्टर्स भी बोलते हैं ना कि एग्स खाना चाहिए, चिकन आप नॉनवेज लेना चाहिए। तो भाई वो नॉनवेज आपको यहीं से मिलता है जो बहुत ज़्यादा प्रोटीनियस होता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है, राइट। तो उसी उन्हीं चिकन्स के बारे में हम लोग उसी उन्हीं की जो पोल्ट्री इंडस्ट्री उसके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो चिकन्स में हम बात करते हैं, पोल्ट्री में हम बात करते हैं गाइस, तो इसमें आपके मोस्टली चिकन्स आते हैं, ठीक है। और एनुअल इनका जो कंजप्शन होता है वो आपका 60 मिलियन से भी ज़्यादा चिकन्स को किल करा जाता है एनुअली, किसके लिए, मीट के लिए, ठीक है। जो जनरली नॉनवेज जो हम लोग खाते हैं, जो मीट प्रोडक्शन आपका होता है हमारा एनुअली, उसमें आपके 60 मिलियन चिकन्स को किल करा जाता है। ओके गाइस, ये तो हो गई आपकी मीट की बात, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं गाइस कि इसमें लीडिंग स्टेट कौन से हैं जिनमें आपका सबसे ज़्यादा पोल्ट्री प्रोडक्शन होता है, ठीक है, जहाँ पर आपका ये जो जनरली बर्ड, इन बर्ड्स को जो आपकी हेंस हैं, जो आपके चिकन्स होते हैं, इनका सबसे ज़्यादा इनको कहाँ कंज्यूम करा जाता है, कौन से स्टेट हैं जो इसमें लीडिंग स्टेट है। तो गाइस अगर हम बात करें तो इसमें हरियाणा आपका लीडिंग स्टेट है, राइट, वेस्ट बंगाल आपका लीडिंग स्टेट है, उत्तर प्रदेश आपका लीडिंग स्टेट है। These are the leaders in poultry meat production in the country. तो अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया में आपके हरियाणा स्टेट हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया और आपका उत्तर प्रदेश हो गया, ये स्टेट आपके लीडिंग स्टेट है। और अभी के टाइम पे अगर हम देखें गाइस तो सबसे बड़ा प्रोड्यूसर जो है उत्तर प्रदेश है। Okay, the largest producer of meat in a country is Uttar Pradesh. It is contributing 23% of the total meat production. Okay guys, अगर हम पूरे ऑल ओवर इंडिया में बात करें, पूरे ऑल ओवर इंडिया में कि सबसे ज़्यादा आपका मीट प्रोडक्शन में कौन सा कौन सा स्टेट कंट्रीब्यूट करता है, तो यूपी जो स्टेट है आपका वो सबसे ज़्यादा मीट प्रोडक्शन में कंट्रीब्यूट करता है। पूरे ऑल ओवर कंट्री की अगर हम बात करें तो उसमें से आपका 23% प्रोडक्शन जो है वो आपका यूपी से आता है, ठीक है। इसका मतलब चिकन भी सबसे ज़्यादा वहीं पर होंगे, ठीक है। दूसरा अगर हम इसके बाद बात करें तो it is followed by West Bengal. इसके बाद आपका नंबर आता है वेस्ट बंगाल का, ठीक है, और वेस्ट बंगाल आपका कंट्रीब्यूट करता है अराउंड 12%, ठीक है। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें दूसरे में तो आपका इसके बाद वेस्ट बंगाल जो है सबसे अच्छा कंट्रीब्यूशन देता है, ठीक है। गाइज आप ग्राफ में भी देख सकते हैं कि देखिए सबसे ज़्यादा आपका इस यहाँ पर अगर हम देखें तो हरियाणा, वेस्ट बंगाल, यूपी, तमिलनाडु और महाराष्ट्र में आपका बहुत अच्छा है, ठीक है। यहाँ पर आपका प्रोडक्शन बहुत अच्छा है, लेकिन ये अभी रिसेंट डेटा है, ये एक्चुअली ग्राफ ग्राफ में आपका जो डेटा शो हो रखा है ये थोड़ा सा आ, वो है, बट आपका अभी का अगर हम देखें तो आपका यूपी का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन है, ठीक है। उत्तर प्रदेश में आपका सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन है, ये आपका 23% जो है कंट्रीब्यूशन आपका दे रहा है टोटल मीट प्रोडक्शन में, ठीक है। इसके बाद आपका वेस्ट बंगाल देता है एंड then आपके बाकी स्टेट्स देते हैं, राइट। तो आपका मीट प्रोडक्शन में अगर सबसे पहले हम देखें इंडिया में तो वो आपका उत्तर प्रदेश देता है, right. Hello Deepak. So guys इसके अलावा अगर हम बात करें, देखो तो ये तो हमने बात करी कि भाई पोल्ट्री में आपका चिकन्स जो पोल्ट्री में आपका जो बर्ड्स हैं, हेंस, चिकन्स, ये बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं मीट प्रोडक्शन में। लेकिन क्या सारी स्पीशीज़ आपकी मीट प्रोडक्शन के लिए यूज़ होती हैं, ठीक है? क्या आपकी सारी हेंस को मीट प्रोडक्शन के लिए यूज़ करा जाता है? क्या आपकी सारी हेंस ही बहुत अच्छा मीट प्रोडक्शन देती हैं? तो जी नहीं, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। गाइज अगर हम बात करें ना तो सारी की सारी स्पीशीज़ आपका मीट प्रोडक्शन नहीं करती हैं, ठीक है। सारी की सारी स्पीशीज़ बहुत अच्छी नहीं होती है मीट प्रोडक्शन के लिए। तो चलिए बात कर लेते हैं कि कौन सी स्पीशीज़ आपकी मीट प्रोडक्शन के लिए यूज़ होती है। तो गाइज अगर मैं आपसे बोलूँ तो जो आपके चिकन्स हैं, ठीक है, इनकी जो रेयरिंग करी जाती है एग्स के लिए, मीट के लिए, तो एग्स के लिए हम जिनको यूज़ करते हैं वो होते हैं आपके लेयर्स, ठीक है, क्योंकि इनकी भी अपनी अपनी ब्रीड्स होती है, ठीक है। तो चिकन्स को जिनको हम यूज़ करते हैं एग्स के लिए वो आपके लेयर्स होते हैं, ठीक है, और जिनको हम मीट के लिए यूज़ करते हैं उनको बोला जाता है ब्रॉयलर। बात समझ में आई? तो गाइस ब्रॉयलर आपसे ये क्वेश्चन बहुत सारे एग्जामिनेशन में रेज भी होता है, बहुत सारे एग्जामिनेशन में पूछा भी जाता है कि आपकी चिकन्स कौन से हैन आपकी जनरली ये मीट पर्पस के लिए यूज़ होती है और कौन सी आपकी एग पर्पस के, एग प्रोडक्शन के लिए यूज़ होती है। तो गाइस एग प्रोडक्शन के लिए आपके लेयर्स यूज़ होते हैं और अगर हम बात करते हैं मीट प्रोडक्शन की तो उसमें आपके ब्रॉयलर्स यूज़ होते हैं, राइट। तो ये आपके ब्रॉयलर्स का मीट सबसे बेस्ट क्वालिटी का माना जाता है और एग आपके लेयर्स के माने जाते हैं, राइट। तो गाइस एज अ फूड अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये जो आपके बर्ड्स हैं ये आपका फूड आइटम्स प्रोवाइड करते हैं in the form of meat and in the form of eggs. तो भाई सबसे अच्छा जो एग हमें मिलता है वो हमें हेंस से ही मिलता है, राइट। तो चलिए बात करते हैं अब आगे डिस्ट्रीब्यूशन की। तो पोल्ट्री प्रोडक्शन का अगर हम डिस्ट्रीब्यूशन देखें गाइस तो इसमें सबसे ज़्यादा अगर आप प्रोडक्शन देखो तो ब्रॉयलर सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन जो है वो आपका ब्रॉयलर का है, ठीक है। और ब्रॉयलर का किस में है? मीट में, ठीक है। ब्रॉयलर का किस में है आपका? मीट में, ओके। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो then आता है आपका लेयर्स का, और लेयर्स का किस में आता है आपका? एग प्रोडक्शन में, ठीक है। इसके बाद आता है आपका बैकयार्ड पोल्ट्री। तो बैकयार्ड पोल्ट्री जो है गाइज ये तो आपका फार्मिंग, उसमें ये आपका जनरली फार्मिंग लेवल पे हो गया कि जब आप स्पेशली मीट पर्पस के लिए कर रहे हो, जब आप स्पेशली एग प्रोडक्शन के लिए कर रहे हो। ये होता है जब आप क्या करते हो एट द होम लेवल पे करते हो, जब आप सिर्फ अपने लिए करते हो तो उसको बोला जाता है डोमेस्टिक लेवल पे करते हो तो दैट is backyard poultry, ठीक है। तो ये उसका कंट्रीब्यूशन है आपका, ठीक है। इसके अलावा बाकी आपका गीज और अदर डक्स का जनरली कंट्रीब्यूशन होता है, ठीक है। तो गाइस आप देख सकते हो इस इन सब में सबसे ज्यादा मैक्सिमम जो है आपका ब्रॉयलर, लेयर्स और बैकयार्ड पोल्ट्री का है, लेकिन सबसे ज्यादा अगर हम देखें तो वो आपका ब्रॉयलर का सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन है, ठीक है। तो ये है आपका डिस्ट्रीब्यूशन पोल्ट्री इंडस्ट्री का, राइट। इसके अलावा गाइस अगर हम बात करें मेजर स्टेट्स की एग प्रोडक्शन में, ठीक है, in terms of egg production, तो मीट प्रोडक्शन की तो हमने बात कर ली कि भाई यूपी आपका लीडर लीडिंग स्टेट है, लेकिन अगर हम बात करते हैं एग प्रोडक्शन की तो गाइस पोल्ट्री इंडस्ट्री में अगर हम देखें तो एग प्रोडक्शन में सबसे अच्छा जो स्टेट है आपका वो है आंध्र प्रदेश, राइट। आंध्र प्रदेश जो है सबसे बड़ा स्टेट है जो आपका एग प्रोडक्शन करता है, तमिलनाडु है और महाराष्ट्र है, ओके गाइस ये आपके लीडर स्टेट्स हैं, राइट, जो आपके बहुत अच्छा प्रोडक्शन कर रहे हैं, ठीक है। आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, पंजाब, केरला, ये आपके लीडर्स स्टेट हैं जिनमें बहुत अच्छा एग प्रोडक्शन होता है। तो गाइज आप इससे देख सकते हो कि कौन से स्टेट में बहुत ज़्यादा मीट प्रोडक्शन हो रहा है और कौन से स्टेट में बहुत ही ज़्यादा आपका एग प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है। और यहाँ से आप पोल्ट्री की इंपॉर्टेंस भी देख सकते हो कि भाई ये कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो guys this is all about the poultry industry की पोल्ट्री इंडस्ट्री में आपका क्यों किस कौन से प्रोडक्ट का यहाँ पर यूज़ करा जाता है, लाइक आपके एग्स का यूज़ करा जाता है और आपके मीट का यूज़ करा जाता है, मीट पर्पस के लिए होता है, एग पर्पस के लिए होता है, जो कि अभी के टाइम पे बहुत ज़्यादा डिमांडिंग भी है, राइट right? क्योंकि अभी के टाइम पे प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलता तो जनरली लोग एग को एग कंज्यूम करते हैं या नॉनवेज या आपका चिकन्स वगैरह को कंज्यूम करते हैं आपका जल्दी से जल्दी न्यूट्रिएंट को फुलफिल करने के लिए, राइट। तो ये आपकी इंपॉर्टेंस है, आपकी लीडिंग स्टेट है। तो बाकी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी नेक्स्ट सेशन में, तो बने रहिएगा agriculture adda247 के साथ। और बाकी गाइस अगर आप लोगों को हमारी क्लासेस अच्छी लगती है और आप हमारे बैचेस में अगर इनरोल होना चाहते हो गाइस, तो आप Y447 code use करके हमारे बैचेस में इनरोल हो सकते हो। अगर आप मैक्सिमम एग्रीकल्चर एग्जाम को टारगेट कर रहे हो गाइस, तो आप Agriculture Maha Pack में भी या आप I B P S S O या नाबार्ड बाकी बैचेस में भी आप इनरोल कर सकते हो। तो guys that's all about today's session. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye and take care.